हाय, मैं हूँ nutritionist Dhvani Shah और आज मेरा फेवरेट दिन है क्योंकि अभी अभी मैंने थोड़ी सी जलेबी खाई है रबड़ी के साथ। Aren't you surprised? Well, मुझे बिल्कुल डर नहीं है कि मेरा वज़न बढ़ जाएगा और मैं ये ट्रिक आपके साथ भी शेयर करने वाली हूँ कि आप आपके फेवरेट डिज़र्ट, sweets और फ्राइड फूड जो सब अनहेल्दी बोलते हैं, आप कैसे खा सकते हैं without putting on weight, without spoiling your health. So aren't you just excited? Well, I definitely am. So telling you a little bit about my cravings. Everybody loves sweets. मीठा खाना किसको पसंद नहीं है और हर ओकेजन हम मीठा खाने से ही सेलिब्रेट करते हैं, चाहे वो शादी हो, चाहे बेबी बर्थ हो, चाहे कोई सेलिब्रेशन हो, बर्थडे हो, कोई एग्ज़ाम में पास हो गया हो। All our important life events are celebrated with something sweet. तो it is impossible कि आप पूरी लाइफ तक sweets अवॉइड कर सको या वो छोटा सा पीस चॉकलेट अवॉइड कर सको या आपके सामने काजू की बर्फ़ी पड़ी हो और आपको खाने का मन ना करे। तो आपको मन मारने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बताने जा रही हूँ how can you eat this sweet but eat it safely without spoiling your health but with keeping your taste buds in mind. So why is sweet called harmful? Normally sugar content की वजह से sweets harmful कहा जाता है क्योंकि उसमें sugar content बहुत ज़्यादा होता है, आपके ब्लड शुगर को बढ़ा सकता है, आपके वज़न को बढ़ा सकता है। तो अगर आपकी स्वीट बहुत ज़्यादा शुगरी है तो उतना ज़्यादा हार्मफुल हो जाता है। The second major problem with sweets और dessert is the fat content, क्योंकि बहुत sweets और desserts में क्रीम होता है, मलाई होती है, फ्राई किए हुए होते हैं, इसीलिए उसको अनहेल्दी कहा जाता है। So sugar and fat both in excessive amounts is unhealthy. तो आपको इसको बैलेंस कैसे करना है वो ट्रिक है, राइट? तो सबसे पहले आप स्वीट की क्वालिटी जानिए। अगर आपकी मिठाई डालडा में या वनस्पति में बनी है तो प्लीज़ उसको मत खाइए, because ना ही सिर्फ फैट कंटेंट पर उसमें ट्रांस फैट्स और ऐसे फैट होते हैं जो हार्ट ब्लॉकेजेस कर सकते हैं, जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा सकते हैं।
दूसरे होते हैं sweets जिसमें कलर और एसेंस डाला होता है। तो जो भी कलरफुल मिठाई आपको दिखे प्लीज़ उसे मत खाइए, क्योंकि ये जो कलर और एसेंस के केमिकल्स डाले होते हैं उसमें, उससे एस्थमा हो सकता है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, एलर्जीज़ हो सकते हैं और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी ख़राब हो सकता है। तो sweets में आपको खाना क्या है? आप कोई ड्राई फ्रूट्स की स्वीट ले सकते हो, जैसे बादाम की बर्फ़ी, काजू की बर्फ़ी, मिक्स ड्राई फ्रूट के लड्डू। आप कोई भी पनीर बेस्ड स्वीट खा सकते हैं, जैसे रसगुल्ला है या कोई बंगाली मिठाई है। आप कोई फ्रेशली मेड स्वीट खा सकते हैं, जैसे जलेबी जो फ्रेशली बनी हो, घेवर जो ताज़ा ताज़ा बना हो, हलवा हो, शीरा हो। ये सारे sweets ना ही फ्रेश और हेल्दी है, but this is going to not cause any health problems to your body. So what sweets to eat and what to avoid. तो अभी मुझे पता है कि मुझे ड्राई फ्रूट बेस्ड sweets खानी है, मुझे पनीर बेस्ड स्वीट खानी है और मुझे ग्रेन बेस्ड स्वीट खानी है। ग्रेन्स मतलब जैसे सूजी का हलवा हो, शीरा हो, आप श्रीखंड खा सकते हैं, आप बेसन के लड्डू खा सकते हैं। ये सारे sweets हेल्दी होलसम इंग्रेडिएंट्स से बने होते हैं, तो इनमें शुगर के अलावा बहुत कोई नुकसानदायक चीज़ नहीं डाली जाती है। नुकसानदायक चीज़ें डाली जाती है sweets जैसे डिज़र्ट्स हो जिसमें बहुत सारा क्रीम डाला हो, कलर डाला हो, एसेंस डाला हो। आइसक्रीम्स होती है जो स्पेशली पिंक कलर और रेड कलर और ब्लू कलर के आइसक्रीम्स होते हैं, उसमें कलर्स और एसेंसेस होते हैं। Yellow coloured ice cream, right. So please ये सारी चीज़ें आप अवॉइड कीजिए। Sweets में और भी कैटेगरीज होती है, जैसे चॉकलेट्स। हमें आदत होती है कि खाने के बाद हम एक पीस चॉकलेट खा लें, तो चॉकलेट भी बहुत सारे वैरायटीज़ की मिलती है और आपको कौन सी चूज़ करनी चाहिए कौन सी नहीं, ये भी मैं आपको बताऊंगी। पहले बात करते हैं टाइमिंग की। आपको स्वीट कौन से टाइम पे खाना चाहिए? मुझे स्वीट खाना पसंद है खाना खाने के बाद, पर क्या वो सही टाइम है?
एक्चुअली नहीं। अगर मैं खाना खाती हूँ और उसके बाद स्वीट खाती हूँ, I am consuming double the calorie intake than I required, क्योंकि मैंने ऑलरेडी पेट भर के खाना खा लिया है, उसके ऊपर से one bowl of sweet, that is too much for me to digest. पर अगर मैं ये सिचुएशन रिवर्स कर देती हूँ, if I eat my sweet before my meal, जैसे मैंने थोड़ा सा लड्डू या थोड़ा सा शीरा या एक पीस चॉकलेट खाना खाने से पहले खाया हो, उससे क्या होगा, मेरा खाना कम हो जाएगा, my quantity of food will reduce, क्योंकि जो स्वीट की शुगर है वो मेरे बॉडी के एसिड कम कर देती है और उसकी वजह से मुझे शायद एक रोटी कम खानी पड़े। सो लाइक this मुझे स्वीट खाना मिल भी गया, मुझे क्रेविंग्स नहीं हुई और मेरे खाने की क्वांटिटी भी नहीं बढ़ी। So I have got my sweet, I have relished it and I have made sure I have not gone overboard. So always खाना खाने के बाद नहीं, खाना खाने से पहले आप स्वीट खाइए। इनफैक्ट आप नोटिस करेंगे बहुत कल्चर्स में ये ट्रेडिशन होता है कि आपकी जो थाली पिरोसी जाती है, आप हमेशा गुड़ या कोई स्वीट से खाना शुरू करें। आप कोई शादी में जाते हो, आप कोई सेलिब्रेशन में जाते हो, ये स्वीट पहले खाना एक कल्चरल ट्रेडिशन है इंडिया में and it is a very healthy tradition. हम वेस्टर्न ट्रेडिशन को फॉलो करके ये रिवर्स कर देते हैं, इसीलिए सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। पर अगर आप sweet intake, if you have it before meals, it is very very healthy, it will not make you put on weight और आपके क्रेविंग्स भी कम हो जाएंगे। सो मैंने स्वीट खाना खाने से पहले खा ली। When I can not have sweet, मुझे स्वीट कब नहीं खानी चाहिए? एक तो रात को मेरी बॉडी ऑलरेडी एक रेस्ट मोड में चली जाती है और तभी अगर मैं कोई हैवी डिज़र्ट या हैवी स्वीट खाऊं, वो डाइजेस्ट नहीं कर पाता है। वो डाइजेस्ट जो नहीं हो रहा है, that is going and converting to fat, मतलब वो सिर्फ आपके इंचेस बढ़ा रहा है and it is not doing anything to the body. So after dinner या लेट नाइट टीवी देखते समय, मूवी देखते समय मुझे तभी शुगर या स्वीट नहीं खाना चाहिए। मुझे खाना चाहिए बिफोर my मील और ड्यूरिंग the day.
अगर आप बिफोर मील स्वीट ना खाना चाहे, then another very good way of doing it is between your meals. जैसे लंच और डिनर के बीच में शाम को मैंने थोड़ा खा लिया, या ब्रेकफास्ट और लंच के बीच में मैंने थोड़ा खा लिया। And with the sweet I always ensure that I eat some fiber and some protein. So जैसे मुझे जलेबी खानी थी, मैंने जलेबी और रबड़ी तो खाई, पर उसके साथ मैंने बादाम वाला दूध भी पिया। So I got my proteins from my milk and I had my jalebi and rabdi also. So या तो प्रोटीन या तो फाइबर आपको इंक्लूड करना है। फाइबर यानी आप थोड़ा सा फ्रूट खा सकते हो, आप सूप पी सकते हो, आप थोड़ा सैलड खा सकते हो। ये सारी चीज़ें वो स्वीट को डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है। So this way before meals और इन बिटवीन मील्स आप आपकी स्वीट रेलिश करके खाइए, गिल्टी फील करके मत खाइए। And if you are using these tips you can actually digest it well. Now these rules are meant for people who don't have a medical condition. अगर सिर्फ आपको वेट गेन का थोड़ा इश्यू है या एनर्जी लेवल्स आपके कम है तो आप ये सारे ट्रिक्स फॉलो कर सकते हैं। पर अगर आपको कोई मेडिकल कंडीशन है, अगर आप कोई मेडिसिन्स ले रहे हो, then please do not stick to this because आपकी बॉडी बहुत अलग तरीके से बिहेव करती है। You need to actually see a doctor or a nutritionist to know whether you can eat these things or not. If you are exercising, ये rules आप भी use कर सकते हो because it does not really hamper your exercise unless you eat plates and plates full of sugar. So I am loving to eat my sweet. I cannot do without it. मुझे रोज़ एक sweet तो चाहिए ही। Is that what you should be doing? Actually वो आदत है, वो ज़रूरत नहीं है। और ऐसी आदतें कंटिन्यू करना भी एक अनहेल्दी हैबिट है। सो आइडियली अगर आप ये ट्रिक्स यूज़ करके up to twice a week आपके sweets या शुगर्स खाते हैं, then it will not make you put on weight और it will not give you any other problems. पर अगर मैं रोज़ ऐसे करूँ, then definitely my body is used to that sugar और धीरे धीरे वो शुगर की क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी क्योंकि मेरे क्रेविंग्स भी बढ़ जाएंगे। So please do not make it a daily habit. ये सारे टिप्स और ट्रिक्स इसीलिए बने हैं ताकि आप आपके फेस्टिवल्स एंजॉय कर सको, आपके सेलिब्रेशंस एंजॉय कर सको, and you don't need to worry about putting on weight. अभी मैं कुछ ट्रेडिशनल sweets के बारे में आपको बताने जा रही हूँ and why are they healthy for our body और वो क्यों हमें खाने चाहिए वर्सेस डिज़र्ट्स और पेस्ट्रीज़। सो ट्रेडिशनली हमारे कल्चर में we eat a lot of sheera, a lot of halwa और लड्डू। सो ये तीनों चीज़ें एक तो हमारे होल ग्रेन से बनी होती है, चाहे वो सूजी हो, बेसन हो, राजगीरा हो, गेहूँ हो, नाचनी हो, ये सारे ग्रेन्स बहुत ही हाई फाइबर होते हैं। इनमें कैल्शियम होता है, इनमें और भी विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं which are very very nourishing for our body. So traditionally ये sweets एक्चुअली बने हैं नरिशमेंट के लिए, ना ही सिर्फ टेस्ट के लिए। सेकेंडली, शीरा और लड्डू जैसी जो sweets होते हैं उनमें घी ऐड किया जाता है एंड यूजुअली it is देसी घी। इसमें वनस्पति या डालडा या ऑयल ऐड किया नहीं जाता है। देसी घी के भी बहुत फ़ायदे होते हैं, जैसे वो आपके कॉन्स्टिपेशन को कम करता है, आपके जॉइंट्स को हेल्दी रखता है, आपके हार्ट को हेल्दी रखता है, स्किन और हेयर को भी हेल्दी रखता है। So ghee is also a very very good nutrient. तीसरा उसमें जाता है ड्राई फ्रूट्स और नट्स, जैसे बादाम हो, अखरोट हो, खजूर हो, ये सारे ड्राइड फ्रूट्स और नट्स भी बहुत हेल्दी होते हैं। They help you maintain energy levels, immunity बढ़ाते हैं, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं which is again good for the heart, and most importantly after eating these sweets you will not be hungry for a good 2 hours, क्योंकि उन्होंने फाइबर कंटेंट्स भी ज़्यादा होता है। सो आपके होल ग्रेन्स, घी, ड्राई फ्रूट्स, ये सारी हेल्दी चीज़ें डाल के ट्रेडिशनल sweets बनाई जाती है। सम sweets जैसे घेवर हो, जलेबी हो, all of these are fried sweets. So आपको डर लगेगा कि मैं फ्राइड sweets कैसे खाऊं। सो येस, ये शीरा और लड्डू जितने हेल्दी नहीं होते, but they are not as unhealthy as a pastry और a ice cream. So you have to have these in moderation. तो जैसे मैंने आपको बताया, आप जलेबी या घेवर जब खाते हैं, प्लीज़ have some fruit और have a cup of milk with it, ताकि न्यूट्रिशनली वो बैलेंस हो जाए and you are still getting the flavour of these sweets.
Then comes your Bengali sweets या पनीर बेस्ड जो sweets होते हैं। So paneer is also a very very good source of protein. उसमें बहुत सारे इसेंशियल अमीनो एसिड्स होते हैं which help improve your muscles, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। So you can go in and have your paneer based sweets. सिर्फ ध्यान रखिए कि उसमें कोई एसेंस ना हो, कलर ना हो और एक्स्ट्रा क्रीम ऐड ना किया हो। सो ये sweets ना ही सिर्फ हेल्दी है, पर अगर हम सही तरीके से खाते हैं तो हमें क्रेविंग्स भी नहीं होती। हमारे फेस्टिवल की जो sweets होती है, फॉर एग्ज़ाम्पल दिवाली में हम करंजी खाते हैं, होली में हम ठंडाई खाते हैं, मकर संक्रांति को हम तिल के लड्डू खाते हैं। ये सारी फेस्टिवल sweets जो होती है ये भी सीजनल और लोकल इंग्रेडिएंट्स से बनी है। जैसे मकर संक्रांति के लिए you are having तिल के लड्डू जो विंटर में बहुत ही हेल्दी होते हैं। होली में हम ठंडाई लेते हैं जो एक्चुअली ये समर्स के लिए इलायची और मसाले बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। दिवाली में हम करंजी खाते हैं which is made with dry fruit sweets और सूजी, जो आपके हंगर पैंग्स को कम करता है and it helps you feel energetic throughout your celebrations. Traditionally हमारे वेडिंग्स में एक कल्चर होता है कि हम सूजी का हलवा खाते हैं एंड वो प्रसाद जैसे भी चढ़ाते हैं। तो ये सूजी के हलवे के बेनिफिट्स तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। साउथ इंडिया में there are a lot of sweets made with coconut oil and dry fruits and jaggery या गुड़। तो ये sweets एक्चुअली होलसम होते हैं as a balance diet. So if you have one of these sweet, जैसे आपने कोकोनट बर्फ़ी खाई हो गुड़ से बनी हुई, या शीरा खाया हो with coconut and jaggery, you can have these almost 2 times और 3 times a week to maintain healthy bones, to prevent any knee pain or back pain, and excellent, excellent for children and for adults above 50 years of age. अब मैं बताऊंगी कि आप कौन से टाइप की स्वीट कौन से सीज़न में खा सकते हो so that it's healthy for you और आप इजीली उसको डाइजेस्ट कर पाओ। Winter season is the best season to have your sweets क्योंकि ठंड में भूख भी ज़्यादा लगती है and you can have your heavy sweets for the warmth in your body.
तो जब विंटर्स शुरू होते हैं November onwards up till February, you can have all your dry fruit based sweets. आप गुलाब जामुन, जलेबी, ड्राई फ्रूट के लड्डू, ड्राई फ्रूट की बर्फ़ी, खजूर की बर्फ़ी, शीरा, हलवा, ये सारी चीज़ें विंटर में खा सकते हैं। सो विंटर में ये चीज़ें आपको इजीली अवेलेबल भी होगी, जैसे आप गाजर का हलवा खा सकते हैं, आप सूजी और बादाम का शीरा खा सकते हैं। So all of these things are easily available and are very very suited for the winter climate. फिर आता है समर्स। सो समर्स में बॉडी को कूलिंग फूड्स की ज़रूरत होती है, ईजी टू डाइजेस्ट फूड्स की ज़रूरत होती है। So easy to digest foods, especially in terms of sweets, the best thing to have is shrikhand, क्योंकि वो बनता है दही से। दही is cooling, dahi is relaxing and you can have it as a sweet also. In fact shrikhand को आप फ्रूट श्रीखंड भी बना सकते हो, जैसे mango shrikhand, banana shrikhand, apple shrikhand etcetera. So this is a very very soothing sweet to have in summers. The second sweet you can have in summers is your liquid based sweet, जैसे आप रबड़ी ले सकते हो, आप बासुंदी ले सकते हो, या आप सिंपल शिकंजी भी ले सकते हो। So these are very relaxing sugar and sweet dishes to have in summers. फिर आता है मॉनसून। मॉनसून में हमें ज़रूरी है इम्यूनिटी बढ़ाने की, और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए sweets में the best thing to have is खजूर एंड खजूर की sweets. सो आप खजूर के लड्डू ले सकते हैं, बेसन के लड्डू ले सकते हैं, राजगीरे की चिक्की ले सकते हैं। These are very very good for the monsoon. So season wise अगर हम sweets चूज़ करें, they are going to give us a variety. वो लोकली अवेलेबल है, हमारे बॉडी को अच्छे से सूट भी करते हैं एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप खाने के बाद आपको हैवी फील नहीं होगा। You are able to digest it also, you will not put on that weight as well. If you notice, ये sweets यूजुअली सीज़न के हिसाब से फेस्टिवल्स में भी डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। सो हमारे जो फेस्टिवल्स है, हमारे जो सेलिब्रेशंस है, ओकेजन्स है, इसमें भी ये sweets ऐसे ही इंक्लूड होते हैं because they are meant for that weather and for that condition.
लास्टली आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपके आजू बाजू जो इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल हो, जैसे नॉर्थ में सूजी का इंटेक बहुत यूज़ होता है, वैसे ही साउथ में कोकोनट का इंटेक बहुत यूज़ होता है। सो लोकल इंग्रेडिएंट्स यूज़ करके आप जितने sweets खाएंगे, it is going to be tastier and it is going to be healthier. तो अब बात करते हैं वेस्टर्न डिज़र्ट्स और वेस्टर्न sweets की, क्योंकि अब ज़माना चेंज हो गया है, हमें चॉकलेट्स खाना ज़्यादा अच्छा लगता है और आइसक्रीम्स तो एटलीस्ट वंस अ वीक हमें चाहिए। So how do I eat these sweets and desserts without harming my health, without ruining my body? तो start with chocolate. Chocolate basic necessity बन गई है, हर फ्रिज में, हर घर में एक पैकेट चॉकलेट तो डेफिनेटली आपको मिलेगा। So chocolate is made with cocoa, cocoa butter, sugar and milk. So जितना कोको का कंटेंट ज़्यादा है चॉकलेट में, उतनी वो चॉकलेट ज़्यादा हेल्दी होती है, क्योंकि उतना ही शुगर कम होता है और उतने ही मिल्क सॉलिड्स कम होते हैं। ऑल्सो ये जो कोको होता है, that is a very very good nutrient for the heart and for the brain. Yes, it is true, उसमें कॉपर करके एक न्यूट्रिएंट होता है which keeps our brain cells healthy and it has antioxidants which keep our heart healthy. So if you are opting for chocolates that have 60% and 70% of cocoa content, then it is healthier than your milk chocolates. Sugar free chocolates variation भी available है, but please do not go in for those, क्योंकि sugar के बदले उसमें sugar substitutes add करते हैं and those substitutes are nothing but chemicals which are not good for your health. So please opt for normal sugar chocolates and opt for dark chocolate so that you have more nutrition going in and you enjoy the taste also. Chocolate के variations बहुत मिलते हैं, आपको nut based chocolates मिलेंगे, आपको flavored chocolates मिलेंगे। So flavored chocolates में it's the same problem again, essence add करते हैं, colors add करते हैं, which is again unhealthy for the body. So please get chocolates which do not have a color or a essence added to it. जैसे आप कोई almond chocolate ले सकते हैं, आप कोई rum and raisin chocolate ले सकते हैं, और you can simply have a plain dark chocolate. Now telling you about ice creams.
So ice creams, जैसे मैंने पहले बात की, it is usually colored and flavored with a lot of chemicals. But now most of the places have ice creams that are made with natural ingredients. जैसे उसमें actual fresh fruit डाल के वो बनाते हैं and they do not add color. तो अगर आपको ऐसी आइसक्रीम्स मिलती है then you can have them, but do not have ice creams which have colors or essences added to it, क्योंकि it is not just about the sugar or the cream, पर ये chemicals बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं body को। चॉकलेट आइसक्रीम में भी एसेंसेस और कलर्स ऐड किए जाते हैं। सो don't think कि अगर मैं चॉकलेट आइसक्रीम खा रहा हूँ उसमें वो केमिकल्स नहीं है, उसमें भी वो केमिकल्स हो सकते हैं। सो आइसक्रीम्स मुझे कब और कैसे खाना है? Again please remember the rule, आपको रात को नहीं खाना है, not after your meals and not every day. हफ्ते में maximum twice a day, between your meals और बिफोर your meals. और जब भी आप आइसक्रीम खाओ please eat some fruit और some form of protein with it to help you digest the ice cream. So ice cream के साथ you can not have milk, but you can definitely have a handful of nuts to help it digest better. So I hope मैंने आपका guilt कम कर दिया हो and I have given you insights on how to eat your sweets correctly. तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो please subscribe to Saregama Music YouTube and please like, comment and share this with your friends.
Chocolate, lime juice, ice cream, टॉफियाँ पहले जैसे अब मेरे शौक है कहाँ। गुड़िया खिलौने मेरी सहेलियाँ, अब मुझे लगती है सारी पहेलियाँ। ये कौन सा मोड़ है उम्र का, ये कैसा दीवानापन है, क्या जानूं मैं क्या जानूं, मुश्किल हो गया खुद को कैसे पहचानूं मैं पहचानूं। दिन कटता है कटे ना रतियां, किससे कहूँ मैं ये सारी बत्तियां। गुड़िया खिलौने मेरी सहेलियां, अब मुझे लगती है सारी पहेलियां। ये कौन सा मोड़ है उम्र का, ये कौन सा मोड़ है उम्र का।